पहले एक ओवर में साथ छकाब धुआदा टी ट्वेंटी सतक ये खिलाडी किसके पच्चिन्हों पर चल निकला रितुराज गायकवार नाम तो सुना ही होगा नहीं सुना तो आप सुनेंगे चुग ये युवा कमाल कर रहा है 28 नॉवंबर से ऐसा प्यार की हर साल बना देता है रिकॉर्ड अब लोग पूछेंगे भाई क्या है 28 नॉवंबर को हारी हो टीम इंडिया दिल जीता है रितुराज ने ये खिलाडी खेलता रहा तो टीम को मिलेगा नया युवराज रितुराज गायकवार नाम तो सुना ही होगा नहीं सुना तो अब सुनेंगे क्योंकि ये युवा कमाल कर रहा है इसे 28 नॉवंबर खूब है पसंद वस इस दिन दे दिया जाए खिलने ये युवा क्रिकेट की इतिहास में नया कीरतिमान लिग देता है 26 वर्षी युवा पूने में जन्मस्तरी CSK की टीम में है वर्तमान में इसके साथ ही 2021 से खेल रहा है भारतिय टीम के लिए ये युवा खिलाडी अपने जोली में रन रखता है जब चाहता है इसकोर बोट पर लगा देता है अब कल का ही देखिए भारत वर्षेस ऑस्टेलिया पांच मैचों की सिरीज का तीसरा मुकावला भारत ने पहले बल्लेबाजी किया शुरुवाती जटके लगे फिर भी 20 ओवर में 222 रनी स्कोर पर था क्योंकि मैदान पर रितुराज थे ये मैच टीम इंडिया हार गई ल भारत के तरब से दूसरी सबसे बड़ी पारी खेली इससे पहले ये रिकॉर्ड विराट कोली के नाम था विराट कोली टी 20 में नाबाद 122 रन बनाया था अब कोली तीसरे नमबर पर आ गये हैं पहले नमबर पर सुमन गिल हैं टी 20 में सबसे बड़ी पारी खेलने वाले भ इस भारतिय धुरंदर खेलाडी ने साल 2022 में एक ओवर में साथ छक्के जड़ दिये थे घरिलू क्रिकेट में महाराष्ट का परतिने दित्तु करने वाली रितुराज गायकवार ने 28 नॉमबर 2022 को ये इतिहास रचा था 28 नॉमबर 2022 को महाराष्ट और उत्तरपरदेश के बीच विजे हजारे ट्रोफी का क्वाटर फैनल मैच खेला गया था जिस मैच में रितुराज गायकवार ने एक नो बॉल समेथ साथ छक्के जड़ दिये थे रितुराज ने उस मैच में 12 सतक भी जड़ा उन्होंने 169 गैंदो की अपनी पारी में 16 छक्के और 10 चौके लगाते हुए कुल 220 रन बनाए वो नाबाद लोटे और अब फिर रितुराज के बल्ले से 28 नॉमबर को ही रिकॉर्ड बना है इनके क्रिकेट केरियर की बात करें तो रितुराज ने साल 2021 में T20 के जड़ी इंटरनेशनल क्रिकेट में डेब्यू किया था उन्होंने सिरलंका के खिलाब कोलंबो में अपना केरियर का पहला T20 इंटरनेशनल मैच खिला था 2022 में वंडे डेब्यू साउथ अफरीका के खिलाप मैज से किया था, फिलाल वो अच्छे फॉर्म में है, देखना है ये खिलाडी अपने केरियर को कितना बड़ा बना सकता है